तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो भी ITBP में stress counselor और education branch में जा रहा है हमने आपकी जो new syllabus का वीडियो आपको दे दिया आज की वीडियो में हम बात करेंगा आपकी physical उसके आपकी medical उसके बाद आपकी जो इवेंट्स होगा उसके बारे में मैं लिफ फिजिकल स्टांड टेस्ट मतलब क्या आपकी जो physical standard है याँ आपकी जो बाटी स्ट्रॉक्चर है या स्व्जार्थ की नहीं आपके हाई वेश्ट एक स्वाइक ही नहीं उसको आप फिजिकल्स स्टांडर्ट बोलते है टिक है पहले देखेंगे फॉर अधर स्टेट एंड यूनिन टरीटिति इस debenh generally मैंशन डिलोगे यहां पर हैट एन सेंटिमेटर आपका मिनिमम मैल के लिए वांहिवां 177 मेल के लिए 171 सेवंटी उर फीमील मैं वांहिवां 57 जिसकी पर नहीं ही है इसकी त्यारी करके कोई फाएदा नहीं है यहां पर आपकी जो छेस्ट है है कोने के लिए चाहिए अली के सज्ट की वहाँ पर स्पाइडेट के लिए यहां पर मेल कंडिडेट के लिए 80 आपका मिनिमम वहां पर होना चाहिए नापने के बाद 80 होना चाहिए और 5 cm एक्सपंशन होना चाहिए जो आप चैस्ट को फुलाएंगे तो 85 आपके लिए होना चाहिए ठीक है इसके बाद कुछ एक्सेशनली कैस यहां पर दिया है कि जैसे मान लीजिए तो कैंडिडेट जो गडवाली है कॉमानी जे गोर्खा जे डोगरा जे माराथा जे उसके बाद सीकीम अरुराण चल प्रदेश नागालन मनीपूर त्रिपूरा मिजोरा मेगाले आसाम हिमाचल प्रदेश कश् समीर और लदक इन जो स्टेट की है इनकी जो हाइट थोड़ा सा कम रहते हैं पाहड़ी रहते हैं तो इसलिए इनको थोड़ा गवर्मेंट रिलाक्शेशन देता है यहां पर 165 सेंटीमेटर बॉइस के लिए 155 गर्ल्स के लिए लेकिन 80 और 85 जो चेस्ट है वो बराबर उसके बाद आपका जो फर कैंडिडेट बिलोंग तो सेडूल टाइप जो एस्टी कैंडिडेट है इंक्लोडिंग मीजो और जो एस्टी कैंडिडेट है यहां पर आपकी जो हाइट है और ज्यादर छुट मिलेगा आपको लेड़का हो तो 162.5 और स्टी आपकी कास्ट हो आप बिल्कुल एपलाय कर सकते हैं लेड़की 154 है आपकी हाइट आप कर सकते हैं आपकी चेस्ट में भी यहां पर आपको रिलाक्शन मिलेगा 77 सेंटीमीटर और उसमें 5 सेंटीमीटर एक्सपंशन लगाके 82 ओके वेट कोर्रिस्पेंडिंग टो हाइट एज एज पर मेडि दूसरा वीडियो हम बनाएंगे नहीं हम उसकी लिंक है आपको डेस्क्रिप्शन में डाल देंगे वहां से जाके आपकी हाइट और आपकी एज की साफ से वेट वगरा चेक कर लेना अगर उसमें कुछ और डाउट से आप मुझे डाइरेक्ट पूछ लेना कॉमेंट्स में या कैसे भी करके पूछ लेना उसकी जो लिंक है मैं आपको डेस्क्रिप्शन में डाल रहा हूं ठीक है यहां पर कुछ दिया है नोट पे कि कैंडिडेट हूँ इंटेंस टू एवल रिलाक्सेशन इन हाइट चाहिए बोल रहा है कि अगर आप यहां पर हाइट में और आप आपके पास होना चाहिए यहा पर देखेंगे कि आपकी आई-साइट क्या होना चाहिए यहां पर दिया कि n6-9 그러나 चाहिए होना चाहिए और realize ईन्य होना चाहिए और सब से उसकी यह सान और ऑग यह आपकी नॉर्मल मेडिकल और फिजिकल स्टेंडर हो गया इसके बाद करेंगे आपकी क्या-क्याइब इवेंट्स होंगे मेल और फीमेल के क्या पास करना होगा यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया प्लीज एक बार लाइक कर दीजिए हमारा आर्मी सर ऑफिशल अगर जॉइन नहीं किया प्लीज जॉइन कर लिजिए सिलेक्शन प फीजिकल को लेके कोई भी डाउर से रनिंग क्लियर नहीं हो गए एवरीटिंग आप मुझे से पूछ सकते हैं आप टेलीग्राम में आके पूछ सकते मैं आपको पर कोशिश करूँगा आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए और यह कोई इतना बड़ा बं भी नहीं है चलो फिर चलते हैं आपकी इवेंट्स क्या क्या होंगे कैसे क्लियर करना है मैं आपको बदाता हूँ चलो यहाँ पर थोड़ा सा फीमेल के लिए प्रेग्नेंसी का वो रहता है जो आपको मैं डीटेल में समझाओंगा पहले देख लेते क्या क्या चीजे होगा ऑफ हो मेल कंडिटेट आपको सोलह समीटर देना है दोड़ना है और साड़े साथ मेनीट भाई बहुत ज्यादा है शाड़े साथ मेनीट तो यहाँ पर हम तीन किलोमेटर भाग जाएंगे तो साड़े साथ मिनिक आपको हो जाना चाहिए ठीक है कुम्प्लीट इन 4.5 country 415 मिनिट इतने मिनिट में आपको Series को कम्प्लीट करना कि कि दूसरा है long jump आपको करना है no fit यह भी 3 चांसे मिलेगा तीन चांसे में आपको कम्प्लीट करना है अगर तीन से स्कंप्लीट नहीं करते हो तो फिर आपको reject कर दिया जाएगा high jump में आपका 3 feet है three chances में आपको 3 feet का high jump लगाना है ठीक है देखिए यह जो आप जो यह test हो रहा है इसके कोई marks नहीं है इसको सिफ Q grade लाना यानि qualify करना है जो तीनों test है male के लिए तीनों test है female के लिए यह सिफ आपको दिखाएगा कि हाँ आपकी वह physical like standard है और गर्ल्स के लिए अगर आप वहाँ पर जाने के बाद अगर आप डिटेक्ट होते हो प्रेगनेसी हो आप प्रेगनेट हो तो वहाँ पर आपको unfit कर दिया जाएगा फर्दर आपको वहाँ पर नहीं दिया जाएगा ठीक है इसलिए आपना pregnancy certificate वहाँ पर लेके जाना यहा प्रेगनेट हो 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 देते हो, महाँ पर कुछ हो जाता है, तो आपकी वो जवाबदरी होगा, ITPP का या फॉस का या गवर्मेंट का कोई जवाबदरी नहीं है, आपको कुछ भी हो जाए, तो ये ध्यान देना, अगर कोई गर्ल्स प्रेगनेंसी पे अभी चल रहे हैं, प्लीज एवड करना ये टे कर दिया, मैंने लाइन क्रॉस नहीं किया था, एक अपिल होता है, लेकिन यहाँ पर कोई अपिल बोर्ड आपका नहीं है, जो उन्होंने डिसाइड कर लिया, जो उन्होंने मार्क्स दे दी, वो फाइनल है, इसको सिब आपने क्वालिफाई करना है, और उसके बाद रीटि